अगर आप कोई भी प्रोड़क्ट यूज करते हो तो आपको उसमें एक दो मिनिट का गैप जरूर देना चाहिए ताकि हमारा जो प्रोड़क्ट हम यूज कर रहे हैं अपने स्कीन पर वो हमारे स्कीन में अच्छे से अब्सॉर्ब हो जाए आपके स्कीन के लिए बहुत ही अच्छा फेस पैक जो कि आपको हथे में दो बार यूज करना चाहिए और यह आपके स्कीन को बहुत ही साइनी सा और बहुत सुंदर सा बनाने वाला है मैंने बस सीरम और संस्कीन ही यूज करा है आपको वीडियो में समझ में आ जाएगा यह ऐसे क्यू है तो यह बायोटिक का एडवांस है वेदा फ्रूट ब्राइटनी डी पिग्मिंटेशन और टैंड रिमूवल फेस पैक है जो की वह जो की यह आल स्कीन टाइप से और यह 100% आयूरवेदिक चीजों से बना हुआ है तो यह आपको 100 उपेस में मिल जाएगा और यह बहुत दिन चलेगा गाइस बहुत दिन चलेगा तो आप इसे नायका से पर्चेस कर सकते हो और भी आपको अपने फेस को बास कर लेना है अच्छे से आप जो भी फेस कर लेना है तो इस वीडियो में आपको मैं बताऊंगी इसकी कुछ बैनिफिट्स और इसकी कुछ साइड इफेक्ट्स तो वीडियो को पूरा एंड तक देखना हूं नाओ लेट्स स्टार्ट दो वीडियो तो यह आप देख सकते हो इसको मैंने पूरा खतम कर दिया है बहुत बार यूस करा है मैंने आप लोगों को पता है कि जो भी चेज़े मैं यूस करती हूं उसको पह तो यह देखो इसको मैंने बहुत बार यूस कर रहा है तो मैं सैटिस्फाइड हुई हूं मुझे रिजर्ट अच्छा मिला है दन मैं यह आप लोगों को सजेस्ट कर रही हूं और मैं यह वीडियो आपके साथ सेर कर रही हूं तो यह खतम हो चुका है तो मुझे इसे इंड एमारे स्कीन के लिए कितना है एल्थ के लिए भी हता है जो बेगेंडर से इस पैक का यूस करें उन्हें बहुत इच्छा बेनफिट होगा उनके skin के लिए यह आपके skin को shiny बनाएगा bright बनाएगा और skin को shiny लुक बनाएगा आपको अपने skin पैसे अच्छे से apply कर लेना है और उन्हें सूखने तक या 10 मिनट तक रखना है दैन वस कर लेना है यह आपके pigmentation को भी हटाएगा और इसके साइड इफेक्ट्स बिलकुल भी नहीं है तो मैंने फेस पास कर लिया और प्लीज आपसे रिक्वेस्ट है कि पीछे की साउंड्स को इग्नोर कीजिएगा क्योंकि मैं खुद अल्डेडी पलेशान हूं तो गाइस मैंने फेस वास कर लिया और यू आपसे इस सो ब्राइटनिंग और सो साइनी और सो क्लियर यू आपसे नाव आम यूजिंग डर्मा का 5 परसेंट विटामिन सी डेली फेस शीर में पूर स्कीन इलूमिनेशन इसमें है विटामिन सी फेल्कुलिक असिड और मल्टे विटामिन तो मैं इससे यूज़ करूंगी यह ओईली और नॉर्मल इसकीन वालों के लिए बहुत अच्छा ही सीरम है आप लोग भी इसे यूज़ कर सकते हो जिसका इसकीन नॉर्मल और ओईली है मेरा स्कीन ओईली है तो देखो मेरे में कितना अच्छा यह स्रूट कर जाता है और इससे भी मैंने यह अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहां तक आपको देख रही है वाटर हिलता हुआ मतलब सीरम हिलता हुआ जो भी है तो इतना मैंने खत्म कर दिया है इतना चलिए चनला आपको संस्क्रीन बहुत लोग लगाते हैं अपने नेक एरिया और एरिया को बहुत ही लोग मिस्ट कर जाते हैं तो आपको अपने यह इस नहीं करना श्वर्वी श्रूट रगाना ही है ताकि हमारा नेक एरिया तक हमारा सीम सीम जो स्कीन है वो दीखे नहीं तो अच्छा इंप्रेशन नहीं पड़ता है आप लोग समझ सकते हो मैं लिप मोईश्राइजर के लिए लगाओंगे लिब वाओं भीजाओं कर ये बहुत ही अच्छा लिब वाओं है 25 का ये मिल जाएगा आपको आफ लाइन मैंने आफ लाइन ही पर्शिश किया था अगर आप इसे ऑनलाइन भी डूंडोगे तो साइध मिल ही जाएगा नव माइ स्कीन केर इस कम्पलेटेट नव यू कैल सी वाओं जस्ट लुकिन वाओं अगर आप कोई भी प्रोड़क्ट यूज करते हो तो आपको इसमें एक दो मिनिट का गैप जरूर देना चाहिए ताकि हमारा जो प्रोड़क्ट हम यूज कर रहें अपने स्कीन पर वह हमारे स्कीन में अच्छे से अब्जॉर्ब हो जाए दैन दूसरा प्रोड़क्ट उसल चाहिए यह एक पार भी कर सकते हो और कोई पैक भी यूज कर सकते हो बट हग्ते में दो बार फेस्ट यूज क्या करो और इसी ज़रूर बाय करो यह आपके स्कीन के लिए बहुत ही अच्छा है यह फ्रूट फेस पान बायो टिक का और मैं आपको सज्जेस्ट करूंग यह all skin type के लिए बहुत ही अच्छा है और hope you like this my video so अगर आप कोई मेरी वीडियो पसंद आई हो तो like करें, share करें और मेरे चैनल पे अगर आप नए हैं तो मेरे चैनल को कर लिजे subscribe और साथ ही कर लिजे बेल आइकोन को hit मिलूंगी अपने next वीडियो में